हेलो साथियों, नमस्कार। Polytechnic Pathshala यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमें पता है कि जब ट्रांसफार्मर नो लोड की कंडीशन में होता है तो आई जीरो करंट का मान बहुत ही कम होता है। जब आई जीरो करंट का मान कम होगा तो उस कंडीशन में वोल्टेज ड्रॉप हमारा क्या होता है, बहुत कम होता है। ठीक है, वोल्टेज ड्रॉप किसमें होगा? लीकेज रिएक्टेंस में वोल्टेज ड्रॉप होगा और रेजिस्टेंस में वोल्टेज ड्रॉप होगा, तो I into R, I into X होता है। ठीक है, तो ये वोल्टेज ड्रॉप क्या होंगे, नो लोड की कंडीशन में बहुत कम होंगे। लेकिन यदि जब ट्रांसफार्मर पे लोड दिया जाता है, जब ट्रांसफार्मर पे क्या होता है, लोड दिया जाता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है, सेकेंडरी करंट फ्लो करती है। सेकेंडरी करंट बढ़ेगी लोड बढ़ाने पे, जब सेकेंडरी करंट बढ़ेगी तो प्राइमरी करंट भी क्या होता है, बढ़ता है। जब करंट बढ़ेगी तो उस कंडीशन में हमारा वोल्टेज ड्रॉप भी क्या होने लगता है, बढ़ने लगता है। ठीक है, उस कंडीशन में हमारा वोल्टेज ड्रॉप भी क्या होने लगता है, बढ़ने लगता है। तो उसी वोल्टेज ड्रॉप को हम क्या करते हैं, निकालते हैं। तो वोल्टेज ड्रॉप जो निकालते हैं नो लोड में नहीं निकालते हैं, क्योंकि नो लोड में वोल्टेज ड्रॉप का मान बहुत ही कम होता है। तो हम लोड की कंडीशन में वोल्टेज ड्रॉप का क्या करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम सबसे पहले देखते हैं कि जब ट्रांसफार्मर नो लोड पर होता है तो वोल्टेज ड्रॉप लगभग नगण्य होता है। बट जब ट्रांसफार्मर लोड पर, जब ट्रांसफार्मर पर लोड दिया जाता है तो रेजिस्टेंस तथा लीकेज रिएक्टेंस के कारण वोल्टेज ड्रॉप क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे सबसे पहले हम फेजर डायग्राम खींचेंगे। क्या खींचेंगे, फेजर डायग्राम। तो अगर फेजर डायग्राम की बात करें तो ये हमारा क्या है, सेकेंडरी वोल्टेज है। ये हमारा क्या है, सेकेंडरी वोल्टेज। यहाँ पर तो ये हमारा ए पॉइंट हो जाएगा, ये हमारा we to है। क्या है, we to है। सबसे पहला काम मैं क्या करूँगा, ध्यान से देखिए। सबसे पहले देखिए, माना लोड हमारा इस समय क्या है, लैगिंग है। लैगिंग लोड होगा तो लैगिंग लोड होगा तो उस कंडीशन में क्या होता है, करंट हमारा लैग करता है। तो हमने वोल्टेज का एक फेजर खींच लिया, जैसे हमने ऐसे वोल्टेज we to का एक फेजर खींच लिया। तो अब सेकेंडरी में क्या होगी, करंट फ्लो करेगी। भाई सेकेंडरी में सिंपल सी बात है, करंट क्या करेगी, फ्लो करेगी। जैसे हमारा ये हमारा क्या है, ट्रांसफार्मर है, ये हमारा क्या है, ट्रांसफार्मर है। हमने यहाँ पे सप्लाई दिया है, ये, ये सेकेंडरी वाइंडिंग है। सेकेंडरी वाइंडिंग में हमने यहाँ पे क्या कर दिया है, लोड दे दिया है। तो इसमें आई टू करंट क्या करेगी, फ्लो करेगी। यहाँ पे कौन से वोल्टेज होगा, we to होगा। यहाँ पे कौन सा वोल्टेज होगा, we to होगा। और ये करंट कौन सी होगी, आपकी आई टू करंट होगी। समझ में आया? तो अगर लोड कौन सा है, इंडक्टिव है, इंडक्टिव, इंडक्टिव लोड है तो करंट वोल्टेज से क्या करेगी, लैग करेगी, लैगिंग पोजीशन पर होगी। मतलब अगर we to हमारा यहाँ पे है तो आई टू हमारा कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा। समझ में आया? मतलब वोल्टेज से करंट नीचे होगी, लैगिंग पोजीशन पर होगी। तो लैगिंग होगा तो नीचे होगा। तो अब यहाँ पे हम देखते हैं, पहले फेजर डायग्राम के अनुसार ही हम कैलकुलेशन कर पाएंगे। ये थोड़ा जटिल टॉपिक है, आप लोग समझने का प्रयास कीजिएगा। जैसे हमने वोल्टेज का फेजर खींच लिया, फेजर क्या, फेजर क्वांटिटी किसे बोलते हैं, ऐसी क्वांटिटी जिसका value with respect to time क्या हो रहा हो, चेंज हो रहा हो, उसी को हम क्या बोलते हैं, फेजर क्वांटिटी बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे क्या है हमारा, देखिए हमने सबसे पहला काम क्या किया, इस वोल्टेज के फेजर को खींच दिया। माना कि हमारा ये वोल्टेज का फेजर है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। अब उसके बाद इस वोल्टेज से ये जो करंट इसमें फ्लो हो रही है वो आई फाइव फाइव डिग्री क्या करेगी, लैग करेगी। वो फाइव डिग्री क्या करेगी, लैग करेगी। क्यों लैग करेगी, क्योंकि लोड क्या है हमारा, इंडक्टिव है। समझ में आया। अब उसके बाद देखिए ध्यान से, अब इसी बाइंडिंग में तो रेजिस्टेंस भी है ना, इसी बाइंडिंग में हमारा क्या है, माना टोटल रेजिस्टेंस हमने किधर शिफ्ट कर दिया, सेकेंडरी साइड में। तो सेकेंडरी साइड में टोटल रेजिस्टेंस और हमारा क्या होगा, leakage reactance R zero two और एक्स जीरो टू। तो इसमें कौन सी करंट फ्लो कर रही है बाबू, आई टू करंट क्या करेगी, फ्लो करेगी। यहाँ पर जब हमने क्या दे दिया, लोड दे दिया, यहाँ पर हमने लोड दे दिया तो आई टू करंट फ्लो करेगी। तो सिंपल सी बात है। तो इसमें कौन सा ड्राप होगा, इसमें कौन सा ड्राप होगा बताइए, I two into R zero two drop होगा कि नहीं, ये ड्राप होगा, वोल्टेज ड्राप होगा। तो यहाँ पे जो वोल्टेज ड्राप हो रहा है I two into R two R zero two, ये कहाँ पर होगा भाई, आपको पता है कि रेजिस्टेंस में जो वोल्टेज होता है भाई, ये तो रेजिस्टेंस में ही ड्रॉप वोल्टेज है ना। देखिए ये रेजिस्टेंस में drop voltage I two into क्या है, are to है, I two into R zero two है। तो ये क्या होगा, जो रेजिस्टेंस में कभी भी देखिए जब रेजिस्टिव सर्किट होता है तो वहाँ पर करंट वोल्टेज के क्या होता है, फेज में होता है। तो इस वाले ड्रॉप को हम कहाँ पर दिखाएंगे, इस करंट के पैरेलल में हम इस वाले ड्रॉप को दिखाएंगे। देखिए यहाँ से हमने पैरेलल खींचा है कि नहीं, इस वाले लाइन को हमने क्या किया है, एकदम पैरेलल खींचा है। तो I two into R zero two को हमने क्या किया है, पैरेलल दिखाया है। समझ में आया? कारण क्या है, क्योंकि रेजिस्टेंस में जो वोल्टेज होता है या फिर रेजिस्टेंस में जो वोल्टेज ड्राप होता है या फिर वोल्टेज होता है, वो वोल्टेज या वोल्टेज ड्राप करंट के क्या होता है, सेम फेज में होता है, करंट की लाइन में होता है। तो देखो करंट की लाइन में है कि नहीं, आखिर इसके समांतर ही तो ये खींचा गया है। तो ये क्या हो गया, करंट की लाइन में है या फिर आप कह सकते हैं करंट के फेज में है। अब ये लाइन तो पूरा यहाँ तक बढ़ा दिया गया है, तो अगर यहाँ पर एंगल फाई है तो यहाँ पर भी एंगल कितना होगा, फाई होगा। समझ में आया? अब हो गया। अब देखिए अब एक क्या होगा, ये वाला ड्राफ होगा भाई, इस, इस, इसमें कौन सा ड्राफ होगा, I two into X zero two drop होगा। ड्राप होगा कि नहीं, तो यहाँ पर ये वाला हमारा लीकेज रिएक्टेंस ड्राप होगा। तो लीकेज रिएक्टेंस ड्राफ जो है इस वाले वोल्टेज ड्राप से क्या होता है, 90 डिग्री पर होता है। अगर दिखाया जाए आपको, यहाँ पर अगर दिखाया जाए, जैसे मान लीजिए ये हमारा क्या है, ये हमारा I two into R zero two है। समझ में आया? तो इस वाले वोल्टेज ड्राप से 90 डिग्री पर हमारा कौन सा वोल्टेज ड्राप होता है, I two into X zero two होता है। समझ में आया? आई टू इंटू क्या होता है, एक्स जीरो टू होता है। तो अब इन दोनों का रिजल्टेंट ये हमारा मिल जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे भी दिखाया गया। देखिए ये हमारा क्या है, वोल्टेज ड्राप है, ये हमारा क्या है, वोल्टेज ड्राप है। यहाँ से तो बहुत ज़्यादा जटिल हो गया।
ठीक है, ये वाला हमारा क्या है, रेजिस्टिव वोल्टेज ड्रॉप है, और रेजिस्टिव वोल्टेज ड्रॉप से लीकेज रिएक्टेंस ड्रॉप वो 90 डिग्री क्या होता है, लैगिंग पोजीशन पर होता है। 90 डिग्री क्या होता है, लैगिंग पोजीशन, मतलब 90 डिग्री पर होता है। आप कह सकते हैं ये लैगिंग पोजीशन पर है ना, देखिए इस वाले वोल्टेज से ये क्या कर रहा है, लैग कर रहा है, तो ये वाला लैगिंग पोजीशन पर है। अब अगर इन दोनों का रिजल्टेंट निकाला जाए तो इन दोनों का रिजल्टेंट हमें क्या मिलेगा, यही ये रिजल्टेंट मिल गया। समझ में आया। अब जब ये तो हमारा वोल्टेज ड्रॉप का रिजल्टेंट तो यहाँ पे निकल गया, यहाँ पे ये वाला वोल्टेज ड्रॉप का रिजल्टेंट हमारा निकल गया। समझ में आया। तो अब जब यहाँ पे वोल्टेज ड्रॉप का रिजल्टेंट निकल गया तो उस कंडीशन में ये वाला वोल्टेज ड्रॉप और ये वाला वोल्टेज ड्रॉप सेकेंडरी में देखिए, सेकेंडरी में यहाँ पे हमारा क्या है, ध्यान से देखिए, यहाँ पर वी जीरो टू होगा, यहाँ पर जो हमारा इसमें इंड्यूस्ड डी एम एफ होगा, आप इसे क्या लिख सकते हैं, ई टू लिख सकते हैं। यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ई टू। समझ में आया। अगर इसे ई टू नहीं लिख रहे हैं तो आप इसे वी जीरो टू लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, वी जीरो टू लिख सकते हैं। आपके बुक के हिसाब से आपके बुक में दिया है इसलिए, नहीं तो हम ई टू मान के भी यहाँ पे कैलकुलेशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ई टू जो होता है वो नो लोड की कंडीशन में वोल्टेज होता है, और वी जीरो टू भी हमारा क्या है, नो लोड की कंडीशन में वोल्टेज है। भाई इतना वोल्टेज तो यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ, तो कुछ वोल्टेज ड्रॉप इसमें हुआ, कुछ इसमें हुआ, समझ में आया। तो जाहिर सी बात है, और यहाँ पर we to मिला, तो इसका मतलब क्या है, we to और इन दोनों में ड्राफ, इन सब का रिजल्टेंट ही क्या मिलेगा हमें, वी जीरो टू मिलेगा। सिंपल सी बात है। अब ध्यान से देखिए, इसका रिजल्टेंट और इसका रिजल्टेंट ये मिल गया, और उसके बाद इसका और we to का रिजल्टेंट क्या मिलेगा, वी जीरो टू मिल जाएगा। समझ में आया, सिंपल सी बात है। देखिए वी जीरो टू प्रोड्यूस हो रहा है तो उसका कुछ भाग इसमें ड्राफ्ट होगा, कुछ इसमें ड्राफ्ट होगा, कुछ यहाँ पे आउटपुट में हमें क्या होगा, मिलेगा। समझ में आया। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है, इसका रिजल्टेंट, इसका और इसका, इन तीनों का रिजल्टेंट हमें क्या मिलेगा, वी जीरो टू मिलेगा। तो पहले तो हमने I two into R zero two और I two into X zero two का रिजल्टेंट निकाला तो हमें ये वाली लाइन मिली, और we to वाला ये वाली लाइन कहाँ पर है, यहाँ पर है, तो इसका और इसका रिजल्टेंट हमें क्या मिल जाएगा, वी जीरो टू मिल जाएगा। समझ में आया। वी जीरो टू को ही हम ई के नाम से क्या कर सकते हैं, जान सकते हैं। ई टू, ई टू क्या है, नो लोड की कंडीशन में इंड्यूस्ड वोल्टेज है। समझ में आया। या फिर वी जीरो टू के नाम से आप क्या करिए, समझिए कि ये नो लोड वोल्टेज है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, अब ध्यान से देखिए, यहाँ पे देखिए हमने इसका नाम ओ रखा है और यहाँ पे हमने इसका नाम क्या रखा है। अब ध्यान से देखिए, एक चीज़ पहले और समझ लेते हैं। अब यहाँ पे क्या है, ये वाली लाइन यहाँ से गई, यहाँ से एक परपेंडिकुलर लाइन खींचते हैं यहाँ से, ठीक है। वो लाइन यहाँ पे मिलेगी, इस पॉइंट को हमने एन दे दिया और नीचे लाइन खींचते हैं, ये वाली लाइन इससे क्या कर देते हैं, मिला देते हैं। इसका नाम हमने एल रखा, इसका नाम हमने क्या रखा, बी रखा। समझ में आया? उसके बाद क्या है, यहाँ पर हम ऐसी लाइन खींचते हैं ताकि ये वाली रेखा और ये वाली रेखा आपस में क्या हो जाए, बराबर हो जाए। समझ में आया? तो इस पॉइंट को हमने क्या रखा, यम रखा। इस पॉइंट को हमने क्या रखा, यम रखा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, तो सबका नामकरण हो गया है। अब यहाँ पे देखते हैं कि जो हमारा फ्रॉम ट्रायंगल समकोण त्रिभुज है ओ सी एन, ओ सी और क्या है, एन है, ठीक है। तो इस त्रिभुज में देखते हैं एक प्रकार का ये क्या है, यहाँ पर समकोण बन रहा है इसलिए समकोण त्रिभुज हो गया। तो अगर यहाँ से देखा जाए तो अगर एन सी का मान निकाला जाए तो एन सी बराबर क्या हो जाएगा, एन सी बराबर ओ सी का स्क्वायर माइनस एन सी का स्क्वायर बराबर ओ सी का स्क्वायर माइनस ओ एन का स्क्वायर, ठीक है। एन सी स्क्वायर बराबर ओ सी का स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा, ओ एन का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, ये वाला फार्मूला तो आप जानते होंगे, जैसे x square minus y square है तो यहाँ पर यक्स प्लस वाई हो जाएगा और फिर इस यक्स माइनस क्या हो जाएगा, इसी को तोड़ेंगे तो यक्स माइनस वाई हो जाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पे क्या किया गया है, लिखा गया है। अब यहाँ पे क्या है कि एन सी का स्क्वायर बराबर ओ सी प्लस ओ एन, यहाँ पे ध्यान से कि ओ सी बराबर क्या है हमारा, अगर ओ सी की बात की जाए, यहाँ पे ओ सी है ना, ओ सी बराबर हमारा लगभग क्या है, मतलब ओ सी बराबर क्या है, ओ एम है। यहाँ पर ऐसी लाइन खींची गई है कि ये लगभग किसके बराबर हो आपका, ओ एम के बराबर हो। तो यहाँ पर इसीलिए ओ सी के स्थान पे क्या लिख दिया गया, देखिए ओ एम बराबर क्या लिख दिया गया, ओ सी लिख दिया गया। तो ओ एम के स्थान पे, ओ क्या कहते हैं, ओ सी, यहाँ पर ओ सी था, ओ सी के स्थान पर हमने क्या लिख दिया, ओ एम लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, O M minus O N, यहाँ पे नीचे वाली लाइन में देखिए ओ एम माइनस, देखिए एन सी का स्क्वायर बराबर इसको हमने ओ एन, यहाँ पे ओ एन वाला देख लीजिए, ओ एन आपका कितना है, ओ एन बराबर लगभग ओ सी है। देखिए ये हमारा क्या है, ओ एन है, ये लगभग ये हमारा क्या है, ओ एन है, और ये वाला हमारा क्या है, ओ सी है। तो ये वाली लाइन लगभग किसके बराबर है, इसके बराबर है, इस वाली लाइन के बराबर है, मतलब पूर्ण रूप से एकदम बराबर नहीं है लेकिन लगभग बराबर है। हालांकि ओ एन वाली लाइन थोड़ा सा क्या है, छोटी है। यहाँ पर ये जो डिस्टेंस दिखाया गया है, ये वाली लाइन ये बहुत ही छोटी लाइन है, बहुत ही छोट, मतलब थोड़ा डिस्टेंस है, बहुत कम डिस्टेंस है। यहाँ पर तो आपको बड़ा दिखाया गया है लेकिन बहुत ही कम होता है। तो ये ओ सी लगभग किसके बराबर होता है, ओ एन के बराबर होता है। तो यहाँ पर देखिए ओ सी लगभग किसके बराबर होता है, ओ एन के बराबर होता है। तो ओ एन बराबर हमने यहाँ पे क्या रख दिया, ओ एन के स्थान पर हमने यहाँ पर ओ सी रख दिया। तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो टू ओ सी हो जाएगा इंटू एन। देखिए O M minus O N, O M और माइनस क्या हो जाएगा, ओ एन, तो कितना बचेगा, एन एम बचेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो गया, एन इंटू एम हो गया, एन इंटू नहीं है, एन एम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर एन एम हो गया। तो एन सी का स्क्वायर बराबर टू ओ सी इंटू क्या हो जाएगा, एन एम हो जाएगा। तो ये इसको ध्यान में रखना है आपको, अब उसके बाद क्या हो गया, अब यहाँ पे एन सी का मान हमें क्या करना है, निकालना है। अगर एन सी का मान निकालेंगे तो कैसे हम यहाँ पे एन सी का मान क्या करेंगे, निकालेंगे, ठीक है। एन कहाँ पे, एन और सी, ये हमारा क्या है, एन और सी, इसी का मान हमें क्या करना है, निकालना है। तो इसी का मान निकालेंगे तो कैसे निकलेगा भाई, सिंपल सी बात है, ये पूरी लाइन क्या है, एल सी है। एल सी में जब हम किसका मान घटाएंगे, एल एन का मान घटाएंगे, ठीक है। देखिए एल सी पूरी लाइन है तो पूरी लाइन हमारी क्या हो गई, एल सी, एल सी में एल एन घटा देंगे तो ये वाली लाइन बच जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर एन एल हो गया, एन एल हो गया, फिर एल एन लिखिए, कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर एल एन कर दीजिए। तो जब एल सी में एल एन घटा देंगे तो एन सी हमें क्या हो जाएगा, मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे, अब देखिए एक चीज़ और देख लीजिए, जैसे एल एन को आप क्या लिख सकते हैं, एल और एन, एल एन को आप डी बी भी लिख सकते हैं या बी डी भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डी बी लिख दिया, एल एन के स्थान पे हमने क्या रख दिया, डी बी रख दिया, ठीक है। तभी इस फार्मूले के अनुसार जो है हम कैलकुलेशन करेंगे। अब ध्यान से देखिए, अगर एल सी निकालना चाहते हैं, किसका निकालना चाहते हैं, एल सी, ठीक है, ये वाली लाइन निकालना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे आना पड़ेगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, I two into R zero two जो है हमारा, यहाँ से कितने डिग्री एंगल पर है, फाइव डिग्री एंगल पर है, तो इसके कितने कंपोनेंट बनेंगे, दो कंपोनेंट। तो एक तो आपका वर्टिकल कंपोनेंट बनेगा, ये वाला कंपोनेंट, ये वाला क्या बनेगा, वर्टिकल कंपोनेंट। तो vertical component I two R zero two sine phi हो गया, समझ में आया। और ये वाला कंपोनेंट इसी लाइन में है, ये क्या होगा, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बनेगा। तो यहाँ पर ये वर्टिकल कंपोनेंट, तो ये वाली लाइन इस वाली लाइन के क्या है, बराबर है। तो इसका मतलब है कि ये वाली लाइन हमारी क्या है, I two R zero two और क्या हो जाएगा, साइन फाई, साइन फाई हो जाएगा, समझ में आया। तो देखिए अब यहाँ पे हमारा डी बी तो मिल गया ना, ये डी बी हमारा क्या हो गया, मिल गया। तो डी बी, ये डी बी के बराबर है, तो ये डी बी के बराबर है, तो ये हमारा क्या हो गया, डी बी मिल गया। अब हमें एल सी ज्ञात करना है, किस किसको ज्ञात करना है, एल सी। तो एल सी यहाँ पे कैसे मिलेगा, आपको पता है कि अगर यहाँ से देखा जाए तो ये वाला I two X zero two कितने डिग्री एंगल पर है, फाइव डिग्री एंगल पर। भाई ये वाला एंगल, ये वाला एंगल आपस में क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ से अगर देखा जाए तो I two X zero two five degree angle पर है, तो इसका मतलब है इसके दो कंपोनेंट बनेंगे, एक आपका वर्टिकल कंपोनेंट और एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट क्या होगा, I two X zero two cos phi होगा, जबकि वर्टिकल कंपोनेंट हमारा I two X zero two sine phi होगा। समझ में आया। तो अगर एल सी निकालना है तो एल सी हमारा क्या होगा, I two X zero two cos phi होगा। I two X zero two क्या हो जाएगा, कॉस फाई हो जाएगा। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, देखिए एल सी हमें निकालना है, हमें क्या निकालना है, एल सी। एल सी हमने निकाल लिया I two X zero two cos phi, I two X zero two cos phi. उसके बाद यहाँ पे क्या है, माइनस डी बी है, तो डी बी हमारा I two R zero two sine phi है, तो D B I two R zero two क्या है, साइन फाई हो गया। समझ में आया।
अब उसके बाद ध्यान से देखिए, एन सी का मान तो हमें पता चल गया, एन सी का मान हमें क्या हो गया, पता चल गया। अब हम ओ सी का मान ज्ञात करते हैं, तो ओ सी, ओ सी बराबर बताइए कितना है, ओ सी लगभग कितने, ओ सी बराबर कितना है भाई, ओ सी बराबर वी जीरो टू है, इसका मान तो यहाँ पर दिया है, ओ सी का मान कितना है, वी जीरो टू है। तो यहाँ पर क्या है, अब एन एम का मान निकाल सकते हैं ना, तो एन एम बराबर एन सी का स्क्वायर बटे क्या हो जाएगा, टू ओ सी हो जाएगा, ठीक है। तो एन एम बराबर जो है, देखिए एन सी का मान तो यहाँ पर निकाले हैं तो इसका स्क्वायर हो गया, जब इसका स्क्वायर हो गया अब फिर बटे में क्या आएगा, टू ओ सी आएगा, तो यहाँ पर टू वी जीरो टू लिख दिए, समझ में आया, क्योंकि ये नो लोड वोल्टेज है तो यहाँ पर टू था तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, two into V zero two हो जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं भाई, ये वाला फार्मूला अप्लाई हो जाएगा ना। अब ध्यान से देखिए, अगर इस फार्मूले की बात करेंगे तो एन एम बराबर आपका कितना हो जाएगा, एन एम बराबर एन सी का स्क्वायर बटे आपका टू ओ सी हो जाएगा। तो एन सी तो आपको पता है, तो एन सी इतना है तो इतने का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। ओ सी का मान कितना है, ओ सी का मान आपको पता है कि वी जीरो टू है, तो यहाँ पर two into V zero two, two into V zero two लिख देंगे, समझ में आया। तो ये हमारा क्या हुआ, एन एम का मान आ गया, किसका मान आ गया, एन एम का मान आ गया, ठीक है। तो इतना तो आपको कन्फर्म हो गया होगा। अब उसके बाद हम देखते हैं कि क्या है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, अभी तो पूरा कैलकुलेशन नहीं हुआ है, अभी हमने क्या निकाला है, केवल L C, L C, L C निकल गया, चलिए ठीक है, एन सी भी निकल गया, एन एम भी निकल गया, क्या निकल गया, एन एम निकल गया। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, अब हमें वोल्टेज ड्राफ्ट निकालना है, तो वोल्टेज ड्राफ्ट हमारा कहाँ से कहाँ तक होगा, ए एन, भाई ये तो हमारा we to voltage है, ये वाली ये यहाँ से यहाँ तक क्या है, we to voltage है, और यहाँ से यहाँ तक देखिए A N, A N, A N भी वोल्टेज ड्राफ्ट है और एन एम भी वोल्टेज ड्राफ्ट है, तो यहाँ पर हमारा ए एन हो गया और एन एम हो गया। तो अगर ए एन हम निकाल लें और एन एम निकाल लें तो हमारा वोल्टेज ड्राफ्ट भी निकल जाएगा, ठीक है। तो ए एन देखिए, एन एम तो हमने निकाल लिया है, एन एम हमने निकाल लिया है, N into M, O N into M कर रहे हैं, एन एम हमने क्या कर लिया है, निकाल लिया है, कितना, इतना आया है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या निकालना है, ए एन निकालना है। तो ए एन कैसे आएगा, अब आपको पता है, ध्यान से देखिए ए एन, ठीक है, यहाँ से अगर ध्यान से देखेंगे तो आप कह सकते हैं कि ये वाला पार्ट आपका, देखिए ये वाला पार्ट, देखिए ये तो हमारा क्या था, I two R zero sine phi था, लेकिन ये वाला पार्ट हमारा क्या है, आई टू R zero two cos phi है, क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है ना, ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और ये क्या है, वर्टिकल कंपोनेंट है। एक तो ये हो गया। अब यहाँ से यहाँ तक हमको निकालना है, तो आपको तो पता है ये वाली लाइन इस वाली लाइन के समांतर है, तो इसका मतलब है ये वाली लाइन आपकी क्या है, I two X zero two sine phi two. इसका मतलब है I two R zero two cos phi. देखिए ए एन का मान, ए एन का मान I two R zero two cos phi और प्लस ये वाली लाइन यहाँ से ऐड हो जाएगी I two X zero two sine phi, I two X zero two sine phi. ये तो हमारा किसका मान हो गया बताइए, ए एन का मान हो गया। अब इसी में हमें एन एम का मान क्या करना है, ऐड करना है। तो एन एम हमारा इतना है, इतना उठा करके आप यहाँ पे रख दीजिए, समझ में आया, इतना उठा के आप यहाँ पे रख देंगे तो हमारा ये टोटल वोल्टेज ड्राप हो गया, ये हमारा वोल्टेज ड्राप आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका पहले से माइनस था, ठीक है, यहाँ पे आपका माइनस था और यहाँ पे आपका क्या था, प्लस था, ठीक है। तो ये लेकिन ये वोल्टेज ड्राप हमारा किस कंडीशन में है, ये वाला वोल्टेज ड्राप जो है हमारा ये लैगिंग कंडीशन में है, जब करंट हमारा क्या कर रहा हो, लैग कर रहा हो, लैगिंग कंडीशन जब इंडक्टिव लोड होगा तब, समझ में आया। लेकिन यदि लीडिंग कंडीशन होगा तो लीडिंग कंडीशन में क्या हो जाता है, यहाँ पे आपका माइनस हो जाएगा और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा किस कंडीशन में है, लीडिंग कंडीशन में है, तो लीडिंग कंडीशन में है हमारा, तो ये लीडिंग कंडीशन में हो जाएगा और ये किस कंडीशन में हो जाएगा, लैगिंग कंडीशन में हो जाएगा, समझ में आया। तो जैसे अब ये वोल्टेज ड्राफ्ट का जो टॉपिक है ये आपका खत समाप्त हो गया है, ठीक है। अगर इससे संबंधित कोई अगर कन्फ्यूजन हो तो आप हमें क्या कर सकते हैं, हमसे पूछ सकते हैं। मेरा व्हाट्सअप नंबर है नवासी सत्तावन चौंतीस बीस इकहत्तर, ठीक है। और वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, ठीक है। और यहाँ पे जो भी कंटेंट आपको दिए जा रहे हैं आपको सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, अच्छे तरीके से पढ़ाई जाएंगी। अभी तो वोल्टेज ड्राफ्ट आपको पढ़ाया गया है, ठीक है। फिर जब वोल्टेज रेगुलेशन आपको पढ़ाया जाएगा तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएंगी, ठीक है। तो अभी ये केवल पूरा टोटल मतलब ट्रांसफार्मर में जो हमारा वोल्टेज ड्राफ्ट होता है केवल उसके बारे में यहाँ पे क्या किया गया है, डिस्कस किया गया है, ठीक है। तो लीडिंग कंडीशन में वोल्टेज ड्राफ्ट कितना होगा और लैगिंग कंडीशन में वोल्टेज ड्राफ्ट कितना होगा। और यहाँ से ये भी निकाल सकते हैं कि जब फेज एंगल का मान, जब फेज डिफरेंस का मान, फेज डिफरेंस इस फाई का मान, फाई का मान 90 डिग्री हो तब वोल्टेज ड्राफ्ट, वोल्टेज ड्राफ्ट कितना होगा, और फाई का मान जीरो हो तब वोल्टेज ड्राफ्ट कितना होगा। तो यहाँ पर इसके मान को रख करके आप क्या कर सकते हैं, इसमें कैलकुलेशन कर सकते हैं, समझ में आया। लेकिन फिलहाल इतना करने की ज़रूरत नहीं है आपको, और इतना बड़ा आपके सिलेबस में है भी नहीं। लेकिन ये क्या किया जाता है ना कि ये थ्योरी के एग्जाम में आपके पूछा जाता है, समझ में आया। यहाँ से क्वेश्चन कम ही आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन कम आते हैं कंपटीशन एग्जाम में, लेकिन यहाँ से थ्यू-, आपके थ्योरी के एग्जाम में ये क्वेश्चन क्या किया जाता है, पूछा जाता है, ठीक है। तो आज का क्लास यहीं तक, धन्यवाद।